प्रदेश की राजधानी भोपाल में कराहल की तीन साहसी महिलाओं ने दिखाया साहस। नरसिंहपुर जिले की अंजलि ठाकुर को भोपाल में संदिग्ध ऑटो चालक के चंगुल से छुड़ाकर थाने पहुँचाया। खबर कराहल से है, जहाँ सीनियर सीपीआर की ट्रेनिंग के लिए कराहल से तीन समूह कार्यकर्ता भावना पटेलिया, सुनीता बीरबाल और सैफाली राठौर पाँच दिवसीय दौरे पर भोपाल आ गई थीं। वहाँ से लौटते समय ही लड़की बैठी मिली जो कि बहुत घबराई हुई और ऑटो चालक लगातार उस लड़की को घूर रहा था। वहाँ से लौटते समय जब वो ऑटो में सवार हुई तो उन्हें ऑटो में पहले से ही लड़की बैठी मिली जो कि बहुत घबराई हुई और ऑटो चालक लगातार इस लड़की को घूर रहा था और उसका बैग भी ऑटो ड्राइवर ने छुड़ा लिया। इस पूरे मंजर को देख ये समूह की महिलाएँ समझ गईं कि इस लड़की के साथ ज़रूर कुछ गलत होने वाला है। उन्होंने लड़की से बात की तो उसने बताया कि वह घर से नाराज़ होकर भोपाल आ गई है, अब वह घर जाना चाहती है, मगर ये ऑटो वाला मुझे ना जाने कहाँ ले जा रहा है। इतना सुनने के बाद उन्होंने अपनी सूझबूझ और साहस का परिचय देते हुए लड़की को ऑटो चालक के चंगुल से छुड़ा लिया और रात के समय अपनी जान की परवाह किए बिना उस लड़की को सकुशल नादरा बस स्टैंड के पास बनी पुलिस चौकी पर सुपुर्द करके आए, जहाँ थाना प्रभारी ने इन साहसी महिलाओं को इस सराहनीय कार्य के लिए जमकर तारीफ की। पुलिस ने भी उस 16 वर्षीय नाबालिग लड़की अंजलि ठाकुर को उसके घर नरसिंहपुर जिले के पिपरिया गाँव पहुँचा दिया।
आज हमारे बीच मौजूद है हमारी कराहल की वो साहसी महिलाएँ जिन्होंने राजधानी में एक जो युवती थी जो ऑटो वाले के चंगुल में आ फंसी थी, उसे उसके चंगुल से मुक्त कराया और थाने पहुँचाया और थाने से भी ये जानकारी आ चुकी है कि सकुशल वो अपने नरसिंहपुर जो उसका घर है वहाँ पहुँच चुकी है। इन महिलाओं की हिम्मत की दाद देनी चाहिए और आज हम इनसे मिलकर जानते हैं कि क्या घटना वहाँ घटी थी और इन्हें कैसे ये अंदाज़ा लगा था कि वो लड़की खतरे में है। जी बताइए क्या मामला था वहाँ पर?
वहाँ ये था कि हमारी पाँच दिवस की ट्रेनिंग थी सीनियर सीआरपीओ की तो वो पूरी होने के बाद हम कल वहाँ से निकले शाम को साढ़े छः बजे तो हम ऑटो में बैठने के लिए रोड पे खड़े थे। तो वहाँ उस ऑटो में जिस हमने, जिसने हमने ऑटो रुकवाया ना, उस ऑटो में वो लड़की बैठी थी। तो हमने ऑटो रुकवाया, हम चार लोग हो गए थे, तीन हम थे और एक और, बस इतने ही थे, वो अकेली लड़की थी। फिर वो ऑटो में हम आए बैठे थे ऐसे तो फिर एक पेट्रोल पंप आया वहाँ से उस लड़की के पास से उसने ऑटो चालक ने उससे पैसे मांगे कि तीन सौ रुपये लगेंगे। तो उस लड़की ने मना कर दिया, तीन सौ तो मैं नहीं दूँगी, दो सौ दूँगी। तो उसने बोला मैं ज़्यादा नहीं ले रहा, कम अच्छा मैं तेरे को वहाँ तक पहुँचना है इतना ही किराया लगता है। तो उस लड़की ने जिसके उसके पास बेचारे के पास सिर्फ पाँच सौ रुपये थे सर, तो पाँच सौ रुपये थे, उसे पाँच सौ का नोट उसको दे दिया तो उसने वो पाँच सौ ही रख लिए। फिर वो लड़की थोड़ी वैसी लगी आ, हमको, उसने रख लिए पाँच सौ। तो हमने उससे ये पूछा कि बेटा कहाँ जाना है, मतलब ये अंदाज़ा लगाया पाँच सौ रुपये लगे ऐसी कहाँ जा रही है। तो दीदी ने पूछा कि बेटा तेरे को कहाँ जाना है, तो उसने बोला मुझे मेरे घर जाना है, पिपरिया जाना है। तो हमने पूछा पिपरिया कहाँ है, तो नरसिंहपुर ज़िले में है ये बोला उसने। तो उसको ये नहीं मालूम था कि मुझे काई से काई से जाना। अब उसके बाद में वो बार बार हमारी बात को काट रहा था चालक कि हम ये तो इससे तो घर वालों से मेरी बात हो गई है और ये लड़की घर से ल, लड़ाई करके और मम्मी पापा से नाराज़ होके आई हैं तो मैं, मेरी बात हो गई, मैं छोड़ने जा रहा हूँ वापस। तो उसको पूछे कहाँ जाना है तो वो थोड़ी देर बोले ट्रेन में जाऊँगी, थोड़ी देर बोले बस में जाऊँगी तो फिर हमको थोड़ा सा शक हो गई। फिर दीदी बैठी थी ना, जहाँ हम बैठे थे ना, वहाँ पे वो ना, हम ऐसी आपस में बात कर रहे थे तो उसने लाइट बंद कर दी हमारी ऑटो में और लाइट बंद करके वो कांच में हमारे तरफ़ देख रहा था उस टाइम पे और फिर हमने धीरे धीरे उस लड़की का नंबर मांगे तो उस लड़की का नंबर उसने, लड़के को याद नहीं था तो उसने अपना मोबाइल दे दिया, उसके पास मोबाइल था छोटा सा मतलब बड़ा तो उसने नंबर, हमने नंबर लेके मतलब हमारा उसका नंबर लेके हमने मोबाइल उसमें डायल करके उसका नंबर ले लिया। फिर हमको लगा कि अब रात के आठ, साढ़े आठ बज गए, हम साढ़े छः बजे से बैठे थे उसके साथ में मतलब बातचीत करते करते हमारा एक घंटा पूरा हो चुका था। तब तक हम आ, क्या बोलते वो श्योपुर आने के लिए कौन सा नादरा बस स्टैंड पे?
नादरा बस स्टैंड हाँ वहाँ
हम्म, नादरा बस स्टैंड पे हम आए तो उस लड़की हमने ऑटो वालों को ये नहीं पता पड़ने दिया कि हम कुछ बात कर रहे हैं उसको एहसास नहीं दिलाने दिया। नहीं तो वो तो हमारे साथ भी ऐसी वो तो ऑटो वाले कितने चालाक होते और वो भी राजधानी में जाके। तो हमने उस लड़की को फिर वहाँ जब हम नादरा आए ना उस टाइम पे हमने उसको उतारने की कोशिश करी तो उसने मना कर दिया नहीं इसको मैं छोड़ के आऊँगा तुम कहाँ ले जा रहे हो इस लड़की को बदनाम करने के लिए। तो हमने ये बोला भैया तू ऑटो वो ऑटो ड्राइवर है तेरे को तो किराए से मतलब है हम कहाँ भी जाएँ कैसे भी जाएँ तेरे को क्या लेना देना और हम क्यों बदनाम करेंगे और तू रात में कहाँ ले जाएगा। तो फिर वो ऐसे मतलब ऐसी बातें बताने लगा हमारे यहाँ तो ये तो राजधानी है पुलिस की लड़की को गला काट दिया यहाँ बहुत मर्डर होते हैं ये तो मैं लेके जा रहा हूँ इसको पहुँचा रहा हूँ। वो जानबूझ के और उस लड़की के कपड़े उसके ड्राइवर के पैर में थे उसके।
हाँ वो बताया जा रहा है कि बैग वगैरह आपने उनसे छुड़ाया, क्या घटना घटी थी?
उस टाइम ये हुआ था कि जिस टाइम लड़की ऑटो से लड़की को हमने उतार लिया था तो लड़की के कपड़े वो ड्राइवर चालक था उसके पैरों के पास में रखे थे। तो जैसे ही लड़की ने वो हाथ डाला कपड़े लेने के लिए तो हम भी देख तो नहीं पाए थे कि उसने हाथ पकड़ा या क्या किया, लेकिन लड़की ने एकदम से हाथ हटाया ना, वो ज़रूर मैं देख पाई थी। फिर मैंने उससे बोला कि बेटा क्या है, तो उसने बोला कि मेरे कपड़े दी। तो फिर मैंने बोला कि भैया कहाँ है इसके कपड़े दीजिए, तो लो दीदी यूँ करके मेरे को दे दिया उसने। फिर वो बहुत देर तक देखता रहा हमें वहाँ से। फिर लड़की को हम हमारे साथ लेके आए बस पे। बस का टाइम सिर्फ दस मिनट ही बचा था।
दस मिनट ही बचा था।
जब हमने वहाँ पे आके, इतनी जान पहचान तो हमारी भी नहीं है वहाँ पे, हम भी ट्रेनिंग के लिए गए थे। तो उस टाइम बस वाले भैया से बात करा था कि हमारा तीन का तो टिकट है, पर इसका टिकट भी हमारे पास नहीं है, लेकिन इसको हम हमारे साथ बिठा सकते हैं क्या, ये नरसिंहपुर ज़िले की है और इसको हम इस हालत में अकेला नहीं छोड़ सकते।
तो उन्होंने बोला कि दीदी आप लोग ऐसा करिए कि आप यहाँ हमारा ऑफिस है, यहाँ बिठा दीजिए। तो हमने बोला हम ऑफिस पे इसको नहीं बिठाएंगे, यहाँ कोई पास में कोई थाना हो तो हमें बता दीजिए, तो हम वहाँ चले चले जाएंगे इसको लेके, तो उनके हवाले कर देंगे या फिर इसको हम हमारे साथ रखेंगे।
या फिर हमारे साथ ले चलेंगे।
तो उन्होंने बोला कि दीदी आप ऐसा करो, यहाँ पास में थाना है, वहाँ चले जाइए आप और इसको वहाँ सौंप दीजिए थाने में, तो वहाँ से इसको इसके घर तक पहुँचा देंगे।
तो आप जो जिस थाने में गए वहाँ थाने में क्या कार्रवाई की गई फिर उस पर?
उस पर ये कार्रवाई की गई कि हम वहाँ से बस स्टैंड से लड़की को वहाँ थाने में लेके गए, तो कुछ लोग, दो लोग श्योपुर से भी थे और तीन लोग हम कराहल ब्लॉक से हैं। तो हमने जाके वहाँ बताया कि ऑटो में ये ये घटना हुई इस दीदी, इस लड़की के साथ, उसका नाम अंजलि ठाकुर था। तो थाने वालों ने हमारा पूरा एड्रेस लिया, नाम लिखे तीनों के, लड़की का भी एड्रेस नाम लिखा, उससे मोबाइल नंबर के बारे में पूछा, सब कुछ ऐसे पूरा एड्रेस करके तब हमने थाने वाले से बात करी कि सर हम इसको वहाँ से यहाँ तक तो ले आए, हमारा बस का टाइम हो रहा है और आप हर हालत में इसको इसके माँ बाप तक पहुँचा देना।
तो अब वो लड़की सकुशल अपने घर पहुँच चुकी है, आपने जानकारी ली?
लिए सर, हमने रात को बारह बजे भी फ़ोन लगाया था, उस सर पे लगाया था, उनने बोला कि सुरक्षित है, अच्छी है, हमारे पास है। और अंजलि ने से भी बात हुई मेरी, उसका फ़ोन चालू था, तो उसने बोला कि मैं ठीक हूँ दीदी, अच्छी हूँ। तो उसके बाद में हमने उनसे भी बोला जब तक ये लड़की नहीं जाएगी हम आपको फॉलो अप करते रहेंगे, फ़ोन आधी रात को भी लगाएंगे, क्योंकि अ, हमारी जवाबदारी थी ना, हम लेके आए, हमको लगा था क्योंकि वो बहुत डरी हुई लड़की थी बेचारी, अकेली थी, वो सोलह साल की लड़की थी ओनली सिर्फ। और इसके बाद में फिर हमने सुबह सर को फ़ोन लगाया, उनने बोला कि आप टेंशन ना करें दीदी, और आपने मतलब बहुत अच्छा काम किया है कि ये राजधानी है, यहाँ पे कई सारे मर्डर होते हैं, ऐसे रोज़ मर्डर आते हैं, लेकिन तुम दूसरे ज़िले से आई है। उनने पूछा हमको, हमने श्योपुर जिला बताया, कराहल ब्लॉक बताई, तो ये बोले कि ऐसी कहाँ तुम कहाँ थे ऐसे, और इतनी हिम्मत वाली, बहुत अच्छा काम किया, आपको मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ, उनने बोला। और दीदी उसने उसकी बहन को बुला के उसके घर व्यवस्थित, अभी भी फ़ोन लगाया था हमने ग्यारह बजे, तो भी वो सुरक्षित है, अच्छी हैं, और उनके घर पर वाले घर वाले बहुत धन्यवाद दे रहे हैं हम, और हम भी बहुत खुशहाल है कि हमारा देखो
तो वो सुरक्षित घर पे पहुंच गई है।
हाँ, अच्छा कार्य अच्छा कार्य कहने पर आप खुश हैं।
हमारा काम सफल हो गया, खुश हैं।
आप जिस संस्था के द्वारा वहाँ गई थी उस संस्था को इस बारे में आपने बताया ऐसी ऐसी घटना हुई थी?
हाँ बताया बिल्कुल।
तो उनने क्या पुरस्कृत करने के लिए आपको कुछ कहा है कि आपको मोटिवेशन में कुछ किया जाएगा?
बोला है सर, हाँ नहीं किया है सर, उनने बोला है कि आ, मतलब
चलो ओके मत करिए, वो क्लिक है। लड़की से जब थाने में आपने चर्चा की, जो लड़की थी नरसिंहपुर की, तब उसने बातचीत के दौरान कुछ ऐसी बात बताई कि उसके साथ घटना शायद घटना चुकी हो कोई?
आ, उसने हमने पूछा उसको कि उसने ड्राइवर ने बोला ऑटो चालक ने कि मेरा मैंने इस इसके मम्मी पापा से बात हो गई है और मैं इसको लेके जा रहा हूँ ये जहाँ जाएगी मैं छोड़ के आऊँगा। तो हमने उस लड़की से पूछा कि क्या थाने में जाके पूछा वहाँ तो वो बोल नहीं रही थी वो लड़की रो रही थी झिझक रही थी। तो वहाँ थाने में जाके पूछा हमने तो यूँ बोले कि मेरी कोई बात नहीं हुई इससे ना इसने मेरा मोबाइल कोई चार्ज नहीं किया ना मेरे घर वालों से कोई बात नहीं हुई। उसने वहाँ लड़की ने ये बोला थाने में। और हमको भी ऑटो वाला हमारे कुछ हम बात कर रहे थे ना तो वो हमको कांच में देख के ना वो दूसरे रास्ते से लाया हमको भी दूसरे वो तो हमने हमारे मोबाइल पे मैप चालू कर रखा था तो हम पहुँच गए हमने बोल दिया उसको लेकिन वो हमको भी ले जा रहा था पता नहीं उसका भी ऐसा प्लान हो कभी हमको भी वो करने का लेकिन हम हमारी जान की वो कर ना फिक्र करते हुए भी हमने उसकी रक्षा करी और उसको पहुँचा दिया उसकी मंजिल तक।
तुम लोग खुद भी यहाँ से काफ़ी दूर चार किलोमीटर दूर थे, तब भी तुम्हें ये हिम्मत कहाँ से आई? तुम्हें खुद को डर नहीं लगा? तुम तो खुद भी एक महिला थी कि हमारे साथ कुछ ना हो जाए।
नहीं, हमको हमारा डर नहीं लगा, हमको उस लड़की का डर ज़्यादा सता रहा था क्योंकि हम महिला हैं। अगर हम महिला होकर महिला की मदद नहीं करेंगे तो किस काम की? क्योंकि हमको सबसे ज़्यादा वो लड़की डरी सहमी लग रही थी तो ऐसा लग रहा था इसको ये ऑटो वालों को जानती नहीं है। उससे पूछा था हमने, उसने कहा नहीं जानती तो हमारे अंदर ऐसा लगा हम तीनों के अंदर इसको ऐसी हालत में नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि क्या पता ये कहाँ ले जाए उसको। क्योंकि उस ऑटो वाले हम लोग लड़की से बात कर रहे थे वो ऑटो वाला बात काट रहा था उससे बात नहीं करने दे रहा था। तो हम लोगों ने लड़की से बात करी और उसके बाद वो हमको गलत रास्ते पे भी ले जा रहा था तो हमको डाउट हुआ कि ये कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। और इसके अलावा वो पहले उसने मैडम करके वो बात कर रहा था लड़की से फिर हमारे सामने उसने बेटा करके बात की तो इसी चक्कर से हम लोगों को लगा कि कुछ ना कुछ बात है।
और सर थानेदार साहब ने ये भी बोला कि आ, ये राजधानी है मैडम आपने बहुत अच्छा काम किया कि हमारे madhya pradesh की राजधानी ये है तुमने राजधानी में और तुम दूसरे ज़िले की हो श्योपुर में ऐसी कहाँ रहते हो तुम? ये भी बोला हमने हमारा कराल ब्लॉक बताया श्योपुर जिला बताया तो बहुत धन्यवाद दिया सर उनने और हंस के बात करी बहुत अच्छे से।
चलो ये वाकई में काबिल तारीफ़ है। ज़रूरी नहीं है कि देश सेवा जन सेवा किसी फोर्स में रहकर किया जाए। जब मानव के दिल में अगर सच्ची भक्ति है तो मानव सेवा इस तरह से भी कर सकती है जैसे उन्होंने राजधानी में करके देखा है। इनको अगर हम चाहेंगे हमारे चैनल के माध्यम से कि इन्हें जो भी यहाँ के जो संस्था है उन्हें पुरस्कृत पुरस्कृत ज़रूर करें।